हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरी इस वीडियो में। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है आप सभी के लिए, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 12.35 वाला कलर हम कैसे कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपको एक चीज़ की ज़रूरत है। वो क्या है दोस्तों, आपको अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए कलर के बारे में कि कलर को कैसे डिपॉजिट करते हैं एंड कट कैसे करते हैं एंड कौन से डबल पर यूज करना है एंड कितना यूज करना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर सारा कुछ जानेंगे कि आप कैसे 12.35 अपने क्लाइंट के ऊपर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ नॉलेजेबल चीज़ें बता देता हूं जो कि कलर करते टाइम आपको बहुत ही काम आती है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं वो क्या है दोस्तों। यहाँ पे लिखा है four basic rules for using so colour. दोस्तों रूल नंबर वन है determine the natural base level. सबसे पहले आप क्लाइंट का नेचुरल बेस देखो कि उनका कौन सा कितने नंबर का बाल है दोस्तों, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। दोस्तों rule two, determine the level you wish to achieve. आपको कौन से लेवल तक जाना है दोस्तों, ये कह रहे हैं दोस्तों। उसके बाद में थ्री नंबर तो ज़्यादा खास नहीं है दोस्तों। एंड फोर नंबर जो है दोस्तों उसमें बताया गया है कि जो डेवलपर होता है कितनी लिफ्टिंग देता है दोस्तों। तो ट्वेंटी वॉल्यूम जो होता है हमारा वो एक से दो लेवल तक हमें लिफ्टिंग देता है एंड थर्टी वॉल्यूम दो से तीन एंड फोर्टी जो है तीन से चार लेवल तक लिफ्टिंग देता है। और नीचे बताया गया ट्वेंटी वॉल्यूम। दोस्तों जो ट्वेंटी वॉल्यूम होता है, अगर आपको ग्रे कवरेज करने हैं या आपको रूट टचअप करना है तो सबसे बेस्ट जो है वो है ट्वेंटी वॉल्यूम। आप ट्वेंटी वॉल्यूम से ही करें दोस्तों। ग्रे कवरेज बहुत ही अच्छे से करता है एंड आप अगर रूट टचअप करना चाहते हैं उसके लिए भी बहुत ही सबसे बेस्ट है ट्वेंटी वॉल्यूम दोस्तों। दोस्तों मैट्रिक्स के अंदर जो हमारी ट्यूब आती है वो होती है नाइन्टी ग्राम की। अगर आप बात करें इसकी मिक्सिंग रेशियो की दोस्तों, तो जो होता है इसकी मिक्सिंग रेशियो वो होती है one S to one point five. मतलब कि यहाँ पे लिखा भी है कि कलर आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर नाइन जो मैट्रिक्स के अंदर ट्यूब आती है वो होती है नाइन्टी ग्राम की। अगर आप पूरी ट्यूब ले रहे हैं दोस्तों तो आप उसका डेढ़ गुना यानी कि one thirty five M L जो है ऑक्सीडेंट यानी डबल पर लेंगे। अगर आप आधी ट्यूब ले रहे हैं तो सड़सठ पॉइंट फाइव एम एल जो है ऑक्सीडेंट यानी डबल पर लेंगे। तो साफ साफ इनके कहने का मतलब कि आप जितनी ट्यूब लेंगे उसकी डेढ़ गुना जो है डबल पर यूज करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि हमें 12.35 हम कलर कैसे कर सकते हैं अपने क्लाइंट के ऊपर। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों कि जब भी क्लाइंट आए या आप क्लाइंट के हेयर से संबंधित कुछ भी काम कर रहे हो, ट्रीटमेंट या कोई हो गया हम कह सकते हैं केमिकल या कोई कलर भी आप कर रहे हो दोस्तों, तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि क्लाइंट का हेड वॉश, क्योंकि अगर वो कितना भी बोले मैं घर से हेड वॉश करके आऊँ, पर फिर भी आपको अपने सामने एक बार हेड वॉश करना है। क्योंकि दोस्तों अगर उनके बालों में अगर थोड़ा भी अगर ऑयल वगैरह कुछ भी लगा होगा तो आपका कलर जो है स्लिप हो जाएगा दोस्तों और कलर अच्छे से नहीं आएगा। तो दोस्तों हमें ऐसा नहीं करना, हमें जो भी कुछ करना है सारा कुछ बिल्कुल अच्छे से करना है। तो सबसे पहले हमें क्लाइंट का हेड वॉश करना है, देन बाल को अच्छे से सुखाना है दोस्तों।
फिर हमें लेनी है ट्यूब, जिस भी जो भी हम कलर कर रहे हैं, आज हम कर रहे हैं यहाँ पे 12.35, तो हमें लेना है ट्यूब दोस्तों। अगर हम पूरी ट्यूब ले रहे हैं तो वो हम 135 ml जो है ऑक्सीडेंट लेंगे। तो, तो दोस्तों जितने भी कलर के आगे टॉयल लिखा होता है दोस्तों, ये सारे हमारे हाई लिफ्टेड कलर होते हैं, आपको पता ही चल गया दोस्तों। तो इन कलर को करने के लिए दोस्तों हमें जो है प्री लाइटनिंग नहीं करनी, आप कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, क्योंकि अगर आप चाहोगे तो ये डायरेक्ट कलर भी आ जाता है दोस्तों, क्योंकि ये हाई लिफ्टेड कलर होते हैं, ये 8 से 9 लेवल तक आराम से लिफ्ट कर जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमें क्या करना है कि हमें लेना है 12.35 ट्यूब लेनी है दोस्तों, वार्म सुपर लाइट ब्लॉन्ड, और उसको हमें निकालना है बाउल के अंदर। आप जितना भी अगर फुल ट्यूब निकाल रहे हैं तो हमें उसके साथ अगर आप पूरी ट्यूब निकाल रहे हो बाउल के अंदर दोस्तों, तो हमें 40 वॉल्यूम के साथ करना है इसको। हमें इसका डेढ़ गुना जो है डेवलपर लेकर निकालना है 135 ml, और दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद दोस्तों हमें हाईलाइट कर देना आँख बंद करके, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों। और लगाने के बाद आपको जो है फॉइल पेपर से बंद कर, मतलब आप पूरा अच्छी तरीके से हाईलाइट कर देना। उसके then उसके बाद में आप 30 से 35 मिनट के बाद एक बार बीच बीच में चेक करते रहना, और 40 से 45 मिनट के अंदर आपका जो है पूरा कलर अच्छे से आ जाएगा दोस्तों। अगर बालों में हीना नहीं लगा, अगर वर्जन बाल है दोस्तों, तो आराम से आपके 40 से 45 मिनट में आपके कलर आ जाएंगे दोस्तों। एक बार दोस्तों मैं आपको और बता दूं कि ये जो होते हैं ट्वेल्व वाले, ट्वेल्व सीरीज, मतलब ट्वेल्व वाले कलर, जो भी जितने कलर के आगे ट्वेल्व लिखा होता है, ये सारे हाई लिफ्टेड कलर होते हैं। तो अगर आप इनको चाहो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो एंड आप चाहो तो प्री लाइटिंग के साथ भी कर सकते हैं। पर अगर आप डायरेक्ट कर रहे हो दोस्तों तो मैं आपको बता दूं कैसे। आपको ट्यूब लेनी है, उसके बाद में फोर्टी वॉल्यूम के साथ आपको करना है, मिक्स करना है और हाईलाइट कर देना दोस्तों। आपको आपका कलर जो है बहुत ही अच्छा और प्यारा आ जाएगा। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि डायरेक्ट करने में और प्री लाइटनिंग करने में क्या फ़र्क है। दोस्तों अगर आप डायरेक्ट करते हो दोस्तों तो आपको कलर ज़्यादा आपका मतलब कलर जो है ज़्यादा लगता है, तो इसके इससे आपका खर्चा ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड आप प्री लाइटनिंग से करते हैं तो आपका खर्चा बच जाता है दोस्तों। लेकिन प्री लाइटनिंग से क्या होता है कि आपके बाल बहुत ज़्यादा ही डैमेज हो जाते हैं, और अगर आप डायरेक्ट कलर करते हैं तो इससे आपके बाल जो है सेव रहते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे, ज़्यादा डैमेज नहीं होते हैं। तो जहाँ तक हो सके आप डायरेक्ट कलर ही करिए, आप प्री लाइटनिंग ना ही करें तो ही बेहतर है दोस्तों। तो ये अगर आप डायरेक्ट कर रहे हो तो इससे आपका समय भी थोड़ा ज़्यादा लगेगा। मेरी वीडियो जितने भी लोग देख रहे हैं दोस्तों, इसमें से जो लोग पार्लर में काम करते होंगे दोस्तों, वो लोग ज़रूर किसी क्लाइंट के ऊपर करके देखें 12.35। एंड जो लोग पार्लर में काम नहीं करते वैसे हमारी वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, वो अपने हेयर पर एक बार ज़रूर करवा के देखें ये वाला कलर दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत कलर आता है। और I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी एंड जो है अच्छी भी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।